हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके साथ JOIT से रिगार्डिंग जो है आज विधानसभा में जो क्वेश्चन लगा था उसके बारे में कंप्लीट यहाँ डिटेल लेकर आ गया हूँ। जैसा कि आपको पता है कि आज से हिमाचल प्रदेश विधानसभा का ये पहला दिन था जिसमें कि बहुत से क्वेश्चन पूछे गए और JOIT 817 पर भी आज एक विधायक द्वारा क्वेश्चन पूछा गया, जिसमें आप देख सकते हैं कि तारांकित प्रश्न संख्या जो कि बारह सौ छियानवे, जो कि राकेश जम्वाल जो सुंदरनगर से विधायक हैं, पोस्ट कोड 817 के बारे में पूछा गया। दिनांक पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस को उत्तर हेतु निश्चित हुआ का उत्तर। तो आप देख सकते हैं कि क्या उत्तर दिया गया है। जो इन्होंने क्वेश्चन पूछा था कि JOIT 817 का रिजल्ट कब आएगा, तो सरकार उसके बारे में क्या कर रही है, सुप्रीम कोर्ट से डिसीज़न आने के बाद भी रिजल्ट क्यों नहीं निकाला जा रहा है। तो इसके उत्तर में सीएम साहब ने क्या कहा है, देखिए JOIT पोस्ट कोड 817 के पदों की भर्ती प्रक्रिया अभी पूर्ण नहीं हुई है। मामले में कोई भी साक्षात्कार आयोजित नहीं किए गए हैं क्योंकि समूह सी के पदों हेतु दिनांक सत्रह चार दो हज़ार सत्रह को जारी अधिसूचना के अनुसार साक्षात्कार समाप्त कर दिए गए हैं और विषयगत मामला वर्तमान में राज्य सतर्कता एवं भ्रष्टाचार रोधक ब्यूरो के अन्वेषणाधीन है। और मंत्रिमंडल ने अपनी बैठक नौ दो दो हज़ार चौबीस में उन सभी भर्ती मामलों से संबंधित विभिन्न मुद्दों की जांच करने के लिए एक कैबिनेट उप समिति गठित करने का निर्णय लिया है, जहां निवर्तमान हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग की चल रही जांच अन्वेषण के कारण परिणाम लंबित है। उक्त समिति ने तीन महीने के भीतर आगे की कार्रवाई पर अपनी सिफारिशें देगी, अतः परिणाम घोषित करने से संबंधित आगामी कार्रवाई अभी अपेक्षित नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि सरकार का इस भर्ती के रिगार्डिंग क्या रवैया है और सरकार साफ-साफ इसमें यही चाहती है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक लटकाया जा सके। तो उसी कड़ी में जो है आज इन्होंने कह दिया है कि तीन मंथ के लिए जो है इसमें जो कमेटी बनाई गई है, तीन मंथ के बाद वो अपनी सिफारिशें देगी, उसके बाद ही आगे इसमें कुछ डिसीजन हो सकता है। तो आप देख सकते हैं कि अब ये भर्ती और लटकती हुई नज़र आ रही है कि लगभग आपके मई जून तक जो है इस भर्ती में अभी कुछ नहीं हो सकता। और हमारे जितने भी कैंडिडेट शिमला में डटे हुए हैं उनके हौसलों के लिए हम सलाम करते हैं कि वो अपने रिजल्ट के लिए अभी तक बैठे हुए हैं। सरकार को इसके बारे में ज़रूर सोचना चाहिए कि ये जल्दी से जल्दी इसके जाँच पूरी करवा करके इसका रिजल्ट निकाल निकलवाना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि ये आज पहला क्वेश्चन जो है भर्तियों से रिगार्डिंग पूछा गया था, तो ये मैं आपके लिए लेकर आ गया था। आज की ये वीडियो आपको किस प्रकार की लगी, आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam से जुड़ सकते हो। धन्यवाद।